फॉग जो है लगातार बंद पड़ रही है। जितनी बार भाई ब्रेक को आप दबा रहे हैं उतनी बार फॉग बंद पड़ रही है। Hello guys, welcome back to the channel. तो गाइस आज हमारे पास आए हैं होंडा का शाइन, बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है। साथ में भाई दिक्कत क्या है, चलिए बाइक में आपको डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, साथ में इसको सही भी करेंगे। तो भाई ने क्या किया, सुबह के टाइम पे भाई Fog light और हैजर्ड फ्लैशर जो होता है इन्हें इंस्टॉल करवाया है किसी दूसरे मैकेनिक से। साथ में क्या है भाई, देखिए सुबह के टाइम पे तो हमारा Fog light हेडलाइट वगैरह नहीं काम में आते हैं, ठीक है। तो रात को जब भाई रास्ते पे निकला है और फॉग को भाई जला के बाइक को राइड कर रहे हैं, उस दौरान जब भी ब्रेक को दबा रहे हैं, देखिए फॉग जो है लगातार बंद पड़ रही है। जितनी बार भाई ब्रेक को आप दबा रहे हैं उतनी बार फॉग बंद पड़ रही है। और सिर्फ फॉग नहीं, फॉग के साथ साथ भाई जो है हमारा हैजर्ड फ्लैशर का जो भाई इंडिकेटर है, मोड है, बिल्कुल सारा सब कुछ बंद पड़ रही है। तो भाई दिक्कत कहाँ से है पूरे डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, बिल्कुल वीडियो को स्किप मत करना और ज़बरदस्त कुछ जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना और साथ में वीडियो में बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो में जो भी जानकारी मिलेगा कुछ अलग ही मिलेगा भाई, ठीक है। तो चलिए भाई देख लेते हैं एक बार कि इसमें जो दिक्कत है कहाँ से हो रहा है, ठीक है। तो सारा सब कुछ आपको डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं। तो देखिए ये जो है हैजर्ड का स्विच है और फॉग का स्विच जो है लेफ्ट साइड में आपको पहले दिखा दिया है। तो दिक्कत कहाँ से भाई, देखिए पहले आपको एक बात बता रहा हूँ कि हैजर्ड फ्लैशर जो है बहुत ही बढ़िया फ्लैशर होता है, क्योंकि हमने कई फ्लैशर को इंस्टॉल किए हैं। और हैजर्ड फ्लैशर में क्या है भाई, मोड मिलते हैं कई सारे, लगभग पंद्रह से ऊपर आपको मोड मिल, मिलेगा इधर, ठीक है। तो हैजर्ड फ्लैशर आप अगर चाहते हैं कि आपका इंडिकेटर कुछ अलग ही लुक दे तो आप हैजर्ड फ्लैशर को इंस्टॉल करवा सकते हैं। साथ में Fog light के भी भाई कई तरह के क्वालिटी है, इसके बारे में आपको अलग से वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना, हम वीडियो बना के आप लोगों के लिए लाएंगे कि कौन सा जो Fog light है, कौन सा एक्सेसरीज है आपको बाइक में लगाना चाहिए और कौन सा आपके लिए बेहतर होगा। तो चलिए हम थोड़ा सा नज़र घुमा लेते हैं कनेक्शन की तरफ कि ये जो कनेक्शन क्या है, ये सही है या कुछ कहीं पे गलती की है। तो देखिए हमारे हाथ में अभी जो कनेक्शन देख रहे हैं ये स्विच का है, हैजर्ड फ्लैशर जो इंस्टॉल किए है इस स्विच का ये कनेक्शन है। और फॉग का कनेक्शन देखिए भाई, ये जो स्विच है पहला तो ये तो हैजर्ड का हो गया, तो फॉग जो है हमारा फॉग का जो कनेक्शन है इधर आया है।
ठीक है। हैजर्ड और फॉग का भी कनेक्शन भाई एक ही जगह से किए है, इसीलिए दोनों में एक ही दिक्कत जो है ये आ रहा है, ठीक है। तो ये भाई जो लाइन है ये तो इग्निशन स्विच, स्विच जो होता है हमारा चाबी स्विच, इधर से उठाया है, ये बिल्कुल सही है, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये देखिए, ये जो फॉग का लाइन है, फॉग और हैजर्ड का जो नेगेटिव वाला पॉइंट जो ग्राउंड के साथ अटैच होता है, एक तरीके से कह सकते हैं बैटरी के माइनस में जो जाते हैं, ये जो कनेक्शन है ये भाई मैकेनिक ने कहीं ना कहीं पे गलती करके भाई ब्रेक के साथ अटैच कर दिया है, ठीक है। क्योंकि सेम कलर भाई कलर कोडिंग देख के हमेशा काम नहीं करना चाहिए, ठीक है। इधर से भाई थोड़ा सा आपको दिमाग भी लगाना पड़ेगा, नहीं तो आपका काम जो है ये नहीं बनेगा सही तरीके, सही तरह से, ओके। और साथ में आपको बताते चले, ये जो कनेक्शन किया है भाई bs6 bike है, थोड़ा सा ध्यान से काम करो, नहीं तो आपके वजह से भाई कस्टमर का नुकसान हो सकता है। इसके वजह से भाई कनेक्शन जो कर रहे हैं, इसके वजह से फ्यूज़ बार बार उठ सकता है, बाइक वाइंडिंग में शॉर्टिंग आ सकती है, या तो आपके जो ECM है भाई सबसे ज़्यादा महंगा भाई जो चीज़ होता है इसमें वायरिंग सेट में जो कनेक्शन देता है भाई, ब्रेन कह सकते हो एक तरीके से, तो ECM भी आपका फूक सकती है, ठीक है। तो ये आप लोग समझ ही सकते हैं, होंडा शाइन का ECM उड़ा तो भाई साढ़े छः हज़ार का फटका, ठीक है। तो मैं आप लोगों से एक ही बात बोलना चाहूँगा भाई, जिस, जिसके पास एक्सपीरियंस है, साथ में जिसको नॉलेज है, सही मैकेनिक से भाई काम करवाइए, ठीक है। क्योंकि हमने देखा है भाई मैकेनिक की बाइक की ऐसी की तैसी मार देती है एकदम बिल्कुल बेझिझक, बेशक भाई, ठीक है। तो सही मैकेनिक का पहचान करना वो आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। क्योंकि भाई देखिए मैकेनिक ने काम करके छोड़ देगा, नुकसान आपका हो जाएगा, तो वो तो अपने सर पे ये इल्ज़ाम नहीं लेगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक पार्ट था भाई उड़ गया, हम क्या करें, लेकिन क्यों उड़ा है ये आप भी नहीं जानेंगे, ठीक है। और जिसने कनेक्शन किया है उसे तो पता ही नहीं होगा, क्योंकि अगर पता होता तो वो गलत कनेक्शन नहीं करता। तो दिक्कत ये है भाई, सही से काम करना है और सही जो कनेक्शन है इसी के साथ भाई सारा सब कुछ ध्यान में रखना पड़ता है, ठीक है। क्योंकि देखिए आपका नुकसान हो जाएगा तो क्या है, आप अगर समझते हैं तो भाई मैकेनिक की बदनामी, इनसे भाई मैकेनिक को भी कुछ नहीं मिलेगा, उसको वो बदनामी छोड़ के और कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये सारा सब कुछ ध्यान में रख के काम करना पड़ता है। bs6 bike भाई ऐसा है, इसके जो वायरिंग में एक वायर को भाई काटना और एक वायर को जोड़ना, वो भी बहुत ही सोच समझ के करना पड़ता है, इस बात का हमेशा ध्यान रहे, ठीक है। तो ये जो कनेक्शन भाई ब्रेक कहीं ना कहीं ब्रेक के वायर से अटैच था, इसीलिए ये दिक्कत हो रहा है, ठीक है। तो इसे उठा के हम क्या कर रहे हैं, इसे उठा के हम इंडिकेटर, इंडिकेटर के जो नेगेटिव वाला वायर, बॉडी वाला जो वायर होता है, उसके साथ हम अटैच कर रहे हैं। तो देखिए अटैच कर भी दिया है, क्योंकि आपके साथ ये बातें शेयर करते करते कहीं ना कहीं पे ये जो हमारा काम था, ये वीडियो था, ये आगे बढ़ गया है, ठीक है। तो माइंड मत करना भाई, जो कनेक्शन था उसे आपको सही से बता दिया है। और आप लोग ये भी जानते हैं कि हम किसी को गुमराह नहीं करते, साथ में जो सही जानकारी होता है उसे भाई डालते हैं, ठीक है। तो देखिए अभी ब्रेक दबा रहा हूँ, बिल्कुल कनेक्शन को सही कर लिया है, ब्रेक दबा रहा हूँ, एक जरा से भी भाई दिक्कत इसमें जो था बिल्कुल ही नहीं है, ठीक है। आपको हैजर्ड भी ऑन करके, फ्लैशर को ऑन करके भी बताएंगे कि इसमें जो दिक्कत था वो अभी आ रहा है कि नहीं। देखिए बिल्कुल परफेक्टली वर्क, वर्क कर रहा है। ब्रेक को दबाएंगे, देखिए दबा के रखेंगे तो भी जो इंडिकेटर है वो जल रहा है। तो भाई वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने भाई को थोड़ा सा सपोर्ट कर दे। इस वीडियो में भाई इतना ही, मिलेंगे दूसरी वीडियो में। Thanks for watching this video. Har Har Mahadev.